हेलो वीवर्स, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल Dhanwa's kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं raksha Bandhan के लिए स्पेशल डिश, वो भी आटे से बना हुआ gulab jamun, जो कि बहुत ही healthy और टेस्टी है और इसे बनाना बहुत ही इजी है। तो चलिए हम देखते हैं कैसे बनाया जाता है आटे का gulab jamun. इसके लिए मैंने दो कप दूध, मतलब आधा लीटर दूध ले लिया है। आज हम इसे और healthy बनाने के लिए नॉर्मल जो काउ मिल्क होता है वही यूज़ करेंगे। पैकेट वाला दूध आज यूज़ नहीं करेंगे। हम दूध को हाई फ्लेम पे 10 टू 15 मिनट तक के लिए पका लेंगे, जब तक वो थोड़ा थिक ना हो जाए। हम इसे ऐसे ही लगातार हाई फ्लेम पे चलाते रहेंगे और ये साइड से जो मलाई है उसे भी हम हटाते रहेंगे, नहीं तो फिर ये थिक हो जाएगी और फिर gulab jamun हमारी सॉफ्ट नहीं बनेगी। आप देख सकते हो दूध आधे से भी ज़्यादा कम होके काफ़ी थिक हो चुका है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक हम ऐसे ही चला लेंगे, क्योंकि अभी दूध बहुत ही गर्म है। और इसे हम 10 टू 15 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पे ही रख देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें दो बड़ा चम्मच आटा डाल देंगे और एक चुटकी जितना इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाल देंगे और सभी को फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ये डो थोड़ा स्टिकी या चिपचिपा फील हो रहा हो तो आप पहले अपने हाथों पे घी लगा लें, उसके बाद सबको मिक्स करें। अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच वेनिला एसेंस। मैंने यहाँ पे वेनिला एसेंस फ्लेवर के लिए यूज़ किया है। आप चाहो तो इसमें गुलाब जल का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसे अपने हथेलियों से अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए मैं कैसे प्रेस कर रही हूँ। हम इसे पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही लगातार मिक्स करते रहेंगे। पाँच से छः मिनट हो जाने के बाद आप देखोगे ये एक डो जैसा बन गया है। देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है। अब हम इसे छोटे-छोटे gulab jamun बना लेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि हम अपने हथेलियों के बीच में इसे अच्छे से प्रेस करते हुए गोल-गोल करें ताकि ये क्रैक्स फ्री हो। मैंने टोटल सात gulab jamun बना लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए तेल हमें यहाँ पे मीडियम गरम चाहिए और मैंने यहाँ पे फ्लेम को भी लो टू मीडियम पे रखा है।
अब हम ऐसे सारे gulab jamun को चलाते हुए उलट पलट करके इसे गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे, जब तक ये थोड़ा ब्राउनिश ना हो जाए। हमें ये ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रहे। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे पकाओगे तो gulab jamun ऊपर से तो ब्राउनिश हो जाएगी, बट अंदर से कच्ची ही रह जाएगी। इसे और healthy बनाने के लिए बेटर होगा कि आप इसे घी में ही फ्राई करें। आप देख सकते हो gulab jamun का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। अब हम इसे थोड़ा देर और पकाएंगे और इसे अब बाहर निकाल लेंगे। अब हम gulab jamun का चाशनी बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक कप चीनी और एक कप ही पानी लिया है। हमें ये ध्यान रखना है कि हम जितना चीनी डाल रहे हैं उतना ही पानी डालें। जब चीनी पूरी मिक्स हो जाएगी तब हम दो इलायची को खोलकर उसमें डाल देंगे और फिर उसे अच्छे से चला देंगे। हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। हमें gulab jamun के लिए तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। एक बार हम चाशनी को चेक कर लेंगे। आप देख सकते हो कि चाशनी में तार बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, मतलब gulab jamun के लिए चाशनी एकदम परफेक्ट है। अब हम चाशनी को चार से पाँच मिनट तक के लिए पहले ठंडा कर लेंगे, उसके बाद इसमें gulab jamun डालेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि चाशनी जब थोड़ी ठंडी हो जाए तभी हम इसमें gulab jamun डालेंगे और फिर इसे 20 से 25 मिनट के लिए हम ढक कर रख देंगे। देखिए 20 से 25 मिनट हो जाने के बाद इसकी साइज़ कितनी डबल हो चुकी है। अब gulab jamun सर्व करने के लिए रेडी है। आप भी ज़रूर ट्राई करें ये इजी प्रोसेस है सॉफ्ट gulab jamun बनाने का। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you.